नमस्कार दोस्तों, मैं Arpit Sharma और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं अपने इस चैनल biology with arpit में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं physical Education class 12th की जो हमारी थर्ड यूनिट है yoga and lifestyle, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। उसका आज थर्ड टॉपिक, उसका आज फोर्थ टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम बात करेंगे उसकी जो थर्ड डिजीज़ है Hypertension. Hypertension क्या होती है, कैसे क्योर की जाती है, क्या क्या आसन्स होते हैं, क्या क्या आसन्स के प्रोसीजर्स होते हैं, लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन दिखाएंगे आपको पूरा, और क्या क्या उनके बेनिफिट्स होते हैं, क्या क्या प्रिकॉशन लेने चाहिए उन आसन्स को करते हुए, क्या क्या कॉन्ट्रा इंडिकेशंस होते हैं, वो सभी हम इस वीडियो में पूरा डिस्कस करने वाले हैं। और लास्ट वीडियो में हमने जो बात करी थी Diabetes के बारे में, और उससे लास्ट वीडियो जी जो थी हमारी Obesity के बारे में, वो सभी वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन है। अगर आपने नहीं देखी है वो फटाफट से जाके चेक कर लीजिए, बहुत ही मज़ेदार वीडियोस बनी हुई हैं वो। आज की भी वीडियो मज़ेदार होने वाली है। तो यार अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वो नीचे लाल बटन दबा दीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए, ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच जाए। तो यार फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक, फटाफट से देखते हैं। तो चलिए बात करते हैं हमारा जो आज का टॉपिक है Hypertension. Hypertension क्या होता है? Hypertension को समझने से पहले सबसे पहले हम बात करते हैं blood pressure की, कि भाई blood pressure क्या है, इसको समझाओ। तो it is the force of our blood pushing against the walls of our arteries. छोड़ो इसको, हमारा जो ब्लड है वो सप्लाई होता है आर्टरीज के थ्रू। ऑक्सीजन ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है हमारा हार्ट से आर्टरीज के थ्रू सप्लाई होता है पूरी बॉडी के अंदर, ये सभी को पता है। जब हमारा हार्ट, जो हमारा ह्यूमन हार्ट है, पंप हुआ, उसने जो हमारा ब्लड है ऑक्सीजनेटेड ब्लड वो भेजा एओर्टा के थ्रू आर्टरीज में, जो आर्टरीज हमारी पूरी बॉडी में फैली हुई है। तो हमारा ब्लड जो है हाई प्रेशर से पंप हुआ और उसने ब्लड को भेजा आर्टरीज के थ्रू। अब जो हमारा आर्टरीज के थ्रू ब्लड गया, वो ब्लड जब गया हाई प्रेशर के थ्रू, जो आर्टरीज पर फोर्स लगा, आर्टरीज पर एक फोर्स लगा उनकी वॉल की, उनकी वॉल्स की तरफ, उसी को हम कहते हैं blood pressure. इतनी बात क्लियर हो गई। जो हमारा फोर्स लगा आर्टरीज में ब्लड के थ्रू, उसको हम कहेंगे blood pressure. इतनी बात क्लियर है। अगर आपको नहीं क्लियर हुई तो एक एग्जांपल ले लेते हैं। आपने एक पाइप पकड़ा हुआ है, पाइप को आपने दबा रखा है, जो पानी गाड़ी धोने वाला पाइप होता है ना, उसको आपने दबा रखा है। फिर जब आपने हाई प्रेशर से पानी को छोड़ा तो आपके यहाँ पर जो प्लास्टिक का पाइप पकड़ा हुआ है उसने एक प्रेशर लगाया आपकी फिंगर्स पर, ठीक है, वो जो आपकी जो पाइप की जो वॉल्स हैं उन पर एक प्रेशर लगा। तो इसी प्रकार जब हमारी आर्टरीज में जो ब्लड बहता है तो उनसे एक प्रेशर लगता है आर्टरीज पर, आर्टरीज की वॉल्स पर, उसी को हम कहते हैं blood pressure. इतनी बात क्लियर हो गई। तो जब आपका जो हार्ट है, जो ह्यूमन हार्ट है, वो पंप हुआ, उसने ऑक्सीजनेटेड ब्लड को एओर्टा के थ्रू पूरी आर्टरीज में भेजा, ये जो पंप हुआ, इस टाइम आपका जो प्रेशर है, जो blood pressure है, वो हाईएस्ट होता है, ठीक है। इसको हम कहते हैं सिस्टोलिक प्रेशर।
बात समझ आ गई। इसी को हम कहते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। ठीक, अब आपके हार्ट ने आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड भेज दिया। अब जब हमारा सिस्टोलिक, जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड निकल गया, जब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा तो हमारा जो हमारा ह्यूमन हार्ट है वो थोड़ा रिलैक्स होगा और यहाँ पर हमारा प्रेशर जो है थोड़ा कम होगा, प्रेशर हमारा मिनिमम हो जाएगा, इसको हम कहेंगे डायस्टोलिक प्रेशर। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। जब हमारा blood pressure सिस्टोलिक से जब, जब सिस्टोलिक में तो जब हमारा हार्ट पंप हुआ, जब आर्टरीज में ब्लड भेजा, उसको हम कहेंगे सिस्टोलिक। जब हमारा ब्लड रिलैक्स हुआ, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जब हमारे ह्यूमन हार्ट में आएगा तो इसको हम कहेंगे डायस्टोलिक प्रेशर। इसकी संख्या कम होती है सिस्टोलिक प्रेशर के मुताबिक। ठीक है, अब जो हमारा नॉर्मल blood pressure होता है 120 बाय 80। blood pressure को नापते कैसे हैं? Millimetre of mercury, M M of H G. ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। तो जो हमारा 120 होता है वो होता है हमारा सिस्टोलिक प्रेशर, और ये जो हमारा 80 होता है वो होता है हमारा डायस्टोलिक प्रेशर। इतनी बात क्लियर हो गई। जब हमारा हार्ट पंप होगा वो होगा हमारा हाईएस्ट प्रेशर, जिसको हम कहेंगे सिस्टोलिक प्रेशर, और जब डायलेट होगा उसको हम कहेंगे डायस्टोलिक प्रेशर। ये हमारा कम होता है सिस्टोलिक प्रेशर के अकॉर्डिंग। ठीक है, 120 टू 80 हमारा नॉर्मल blood pressure होता है। इतनी बात क्लियर हो गई। तो blood pressure क्या होता है ये आपको बता दिया गया है, blood pressure क्या है, नॉर्मल blood pressure क्या है। अब बात आती है Hypertension क्या होता है। जब हमारा ये जो नॉर्मल blood pressure है इससे हाई चला जाए, कुछ भी मान लो 140 चला गया और ये 90 चला गया, इसको हम कहते हैं हाई blood pressure, और Hypertension भी इसी को कहते हैं। जब हमारा blood pressure नॉर्मल लेवल से थोड़ा हाई लेवल में चला जाए, इसको हम कहेंगे Hypertension. इतनी बात क्लियर हो गई। ये हो गया हमारा <coughs> सॉरी, ये हो गया हमारा Hypertension. अब <coughs> blood pressure को मापने के लिए, blood pressure को नापने के लिए एक डिवाइस आती है जिसको हम कहते हैं स्फिग्नोमैनोमीटर। क्या कहते हैं? स्फिग्नोमैनोमीटर। ये कुछ इस प्रकार का होता है। ये काम कैसे करता है ये हम आपको एक अलग से वीडियो में बता देंगे। ठीक है, ये काम कैसे करता है स्फिग्नोमैनोमीटर, इसमें किस तरीके से क्या-क्या इनके पार्ट्स होते हैं और किस तरीके से एक पेशेंट का बीपी नापा जाता है इस स्फिग्नोमैनोमीटर से, ये हम पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आई बटन है, वहाँ पर जाके आप चेक कर लेना। ठीक, ये हम अलग से समझा देंगे आपको पूरा कि भाई क्या क्या कैसे कैसे मेजर किया जाता है। ठीक है, अब Hypertension के क्या-क्या रिस्क फैक्टर हैं, क्या-क्या हो सकता है। ऐसा कोई छोटा मोटा कॉज नहीं होता है, बड़ा कॉज होता है Hypertension, मतलब हाई blood pressure का। इससे क्या हो जाएगा, आपको स्ट्रोक हो जाएगा, आपके जो heart failure हो सकता है, heart attack आ सकता है, किडनी फेलियर हो सकता है। स्ट्रोक क्या होता है, स्ट्रोक में आपके जो हार्ट की जो मसल्स हैं, हार्ट की जो नर्व्स हैं, वहाँ पर आपके जो कार्डियक नर्व मसल्स हैं, जो कार्डियक नर्व्स हैं, वहाँ पर आपके ब्लॉकेज हो जाएगी, इसी को हम कहते हैं स्ट्रोक। इतनी बात क्लियर हो गई। Hypertension यही टॉपिक था, क्या क्या होता है, कैसे होता है, सब बता दिया गया है। रिस्क फैक्टर क्या क्या हैं इसके, रिस्क फैक्टर क्या क्या है। अगर आप ओवरवेट हैं, आपका कोई भी फिजिकल एक्सरसाइज ज़्यादा नहीं होती है, आप फिजिकल फिट नहीं है, आप ओवरवेट हैं, फिजिकली फिट नहीं है, टबैको का सेवन ज़्यादा करते हैं, साल्ट का सेवन ज़्यादा करते हैं, मतलब सोडियम की मात्रा भी आपकी बॉडी में ज़्यादा है, पोटेशियम की मात्रा कम है, अल्कोहल का सेवन भी ज़्यादा है, स्ट्रेस ज़्यादा लेते हैं और विटामिन डी की भी कमी है आपकी डाइट में, तो ये कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से आपको Hypertension, Hypertension का शिकार आप हो जाएंगे। तो Hypertension इतना ही था, ये पूरा था Hypertension क्या होता है पूरा आपको बता दिया गया है। अब इसको क्योर करने के लिए कौन-कौन से आसन होते हैं, according to the latest syllabus of CBSE, इनको क्योर करने के लिए कौन-कौन से आसन हैं, क्या-क्या उनका प्रोसीजर्स हैं, अब वो देखेंगे। तो आसन कौन-कौन से हैं, ताड़ासन, वज्रासन, पवन मुक्तासन, अर्ध चक्रासन, भुजंगासन, शवासन। तो ये कुछ आसन हैं पाँच छः जो Hypertension को क्योर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इनका प्रोसीजर, इनके क्या-क्या कॉन्ट्राइंडिकेशन है, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और क्या-क्या प्रिकॉशंस लेने पड़ते हैं इन आसन को करने के लिए। तो यार पहले फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार प्लीज़, रिक्वेस्ट आपसे, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। अब हम देखते हैं इन आसन्स के बारे में। तो Hypertension को क्योर करने के लिए कुछ आसन्स हैं, उनके बारे में आप डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला आसन आता है हमारा ताड़ासन। ताड़ासन क्या है? पाम ट्री आपने देखा है, पाम ट्री, पाम ट्री को संस्कृत में ताड़ा कहते हैं। तो ताड़ा मतलब पाम ट्री और आसना मीन्स पोस्चर, मतलब पाम ट्री की तरह सीधा। पाम ट्री देखा है आपने, बिल्कुल सीधा होता है वो। तो पाम ट्री की तरह दिखने वाला ये जो हमारा आसन है इसको कहते हैं ताड़ आसन। बिल्कुल स्ट्रेट पोस्चर होता है ये। तो कैसे परफॉर्म किया जाता है आइए इसको देखते हैं।
ताड़ासन के लिए दोनों पंजों को आपस में मिला लें, पूरी बॉडी को सीधा रखें, स्ट्रेच रखें। धीरे धीरे इनहेल करते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर लेके जाएं, साथ ही साथ अपनी एड़ी को भी ऊपर की ओर उठाएं, स्ट्रेच करें अपनी बॉडी को ऊपर की तरफ, दोनों पाम्स को एक दूसरे की तरफ पैरेलल रखें, पूरी बॉडी सीधी स्ट्रेच रहेगी जितना आप ऊपर की तरफ स्ट्रेच कर सकें। होल्ड करें इसी पोजीशन में।
अब आइए जानते हैं इस आसन को करने के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। ये हमारी पूरी बॉडी और मसल्स को स्ट्रेच करता है, हमारी थाइस को, नीस को और एंकल्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, साइटिका को रिड्यूस करने में हमारी हेल्प करता है और ये जो हमारी जितनी भी हमारी डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स हैं उनको क्योर करता है। और Hypertension तो क्योर करता ही है, क्योंकि Hypertension के लिए ही आसन हम ये कर, करते हैं। Hypertension को क्योर क्योर करता है, हमारी पूरी बॉडी के पोस्चर को एक इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट प्रोवाइड करता है। ठीक है, ये थे कुछ बेनिफिट्स ताड़ासन के। ठीक, अब बात करते हैं कुछ प्रिकॉशंस की कि इस आसन को करने के लिए क्या-क्या प्रिकॉशंस की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक, the inner upper arms should touch the respective ears. ये जो हमारा अपर आर्म्स के जो इनर अपर आर्म्स हैं ये हमारे कानों को टच करने चाहिए। जैसे इसमें फिगर में बताया, ये जो इनर अपर आर्म्स हैं ये कानों पर टच करने चाहिए। ठीक, आर्म्स और फिंगर्स को फुल कैपेसिटी में स्ट्रेच करना चाहिए। और जो हमारा बेंडिंग फॉरवर्ड है और बैकवर्ड है, जब हम ये आसन कर रहे होंगे तो हमारा जो बॉडी का है उसका फॉरवर्ड बेंड और बैकवर्ड बेंड को हमें अवॉइड करना चाहिए। ठीक, ये कुछ प्रिकॉशंस थे। अब बात करते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशन, किन किन को ये आसन नहीं करना चाहिए। A person having low BP, जिनको लो blood pressure है उनको ये आसन अवॉइड करना चाहिए। रेगुलर बेसिस पर अगर हेडेक की प्रॉब्लम है तो उनको भी ये आसन अवॉइड करना चाहिए। तो ये था ताड़ आसन। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट आसन की। तो नेक्स्ट आसन आता है हमारा अर्ध चक्र आसन। वर्ड से ही पता चल रहा है, अर्ध मीन्स हाफ, चक्र मीन्स व्हील। हाफ व्हील आसन मतलब एक सेमी सर्कल टाइप बनेगा, उसको हम कहते हैं अर्ध चक्र आसन। जो हमारा चक्र आसन होता है उसका हाफ पार्ट ले लीजिए, अर्ध चक्रासन। ठीक, किस तरीके से किया जाता है आइए समझते हैं।
अर्धचक्रासन के लिए दोनों पंजों को आपस में मिला लें, पूरी बॉडी सीधी रखें, दोनों हाथ सीधे, दोनों हाथों को धीरे धीरे ऊपर की तरफ लेके जाएं। इनहेल करते हुए पूरी बॉडी ऊपर की तरफ स्ट्रेच करें। धीरे से पूरी अपर बॉडी को पीछे की तरफ बेंड करें और होल्ड करें इसी पोजीशन में।
तो चलिए बात करते हैं बेनिफिट्स के अर्ध चक्र आसन के। ये हमारे जो हाई blood pressure है, अगर हमको हाई blood pressure की प्रॉब्लम है उसको ये रेगुलेट करने में हमारी हेल्प करता है। नर्वस सिस्टम को इम्प्रूव करता है, नर्वस सिस्टम की फंक्शनिंग को इम्प्रूव करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। अगर हमको कोई टेंशन है, कोई स्ट्रेस है, उसको ये प्रूव करता है, उसको रिलीव करता है हमारी स्ट्रेस और टेंशन को। और जो हमारे फीमेल्स में मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स हैं उनको ये क्योर करता है अर्धचक्रासन।
It also helpful in treating leg and upper back pain. अगर लेग में और अपर बैक पेन में आपका अपर आप बैक में आपका पेन है तो उसको भी ये रिलीफ प्रोवाइड करता है। तो ये थे कुछ बेनिफिट्स। अब बात करते हैं प्रिकॉशन की। क्या-क्या प्रिकॉशंस हैं जो हमको अर्धचक्रासन करते समय ध्यान रखने हैं, क्या-क्या हैं? तो जो प्रिकॉशंस हैं, this asana should be perform gently, bending deeply only when mind is ready. मतलब कि आपको बिल्कुल माइंड प्रिपेयर करके बिल्कुल धीरे धीरे बेंड करना है, एकदम तेज़ी से बेंड नहीं करना है, कोई भी जर्क नहीं लेना है बेंडिंग करते टाइम, ठीक है। साइडवेज बेंड नहीं करना है और keep the breathing slow and rhythmic. आपके ब्रीदिंग को रिदमिक और स्लो रखना है, फास्ट ब्रीदिंग नहीं करनी है। ये थे कुछ प्रिकॉशंस। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा कॉन्ट्राइंडिकेशन का। कॉन्ट्राइंडिकेशन मीन्स किन किन लोगों को ये आसन अवॉइड करना चाहिए। जिनको पेप्टिक अल्सर है और हर्निया पेशेंट है उनको ये आसन अवॉइड करना चाहिए। प्रेग्नेंट वुमेन को ये आसन अवॉइड करना चाहिए। बस यही थे कुछ इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट आसन की। तो नेक्स्ट आसन आता है हमारा सुखासन। सुखासन एक बहुत ही रिलैक्सिंग पोस्चर है। इस, इस आसन को कोई भी इजीली कर सकता है। ये बहुत ही ईजीएस्ट आसन है सभी आसन में और ये हमारे बॉडी को और हमारे माइंड को रिलैक्स प्रोवाइड करता है। ठीक, इसका क्या प्रोसीजर रहता है, किस तरीके से आसन परफॉर्म किया जाता है, आइए समझते हैं।
सुखासन के लिए दोनों पैरों को फोल्ड कर कर नीचे बैठ जाएं, बॉटम को अपने मैट पर रखें, राइट फीट को लेफ्ट काफ के नीचे रखें और लेफ्ट फीट को राइट काफ के नीचे। कमर गर्दन सीधी रखें, अपने दोनों हथेलियों को अपनी नीज पर रखें और रेस्ट करें इसी पोजीशन में।
तो आइए समझते हैं सुखासन के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, सुखासन को परफॉर्म करने के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं वो आइए देखते हैं। ये आपकी स्पाइन को स्ट्रेच करता है और लेंथेंस देता है। कॉलर बोन्स और चेस्ट को, कॉलर बोन्स ये जो आपकी कॉलर बोन्स होते हैं, क्लेवाइकल जिसको कहते हैं, और चेस्ट को, चेस्ट को ब्रॉडन करता है, माइंड को शार्प करता है, माइंड को काम डाउन करता है, आपकी जो थकान है, जो फटीग है उसको रिड्यूस करता है, बॉडी, बॉडी पोस्चर को इम्प्रूव करता है और जो आपकी जो एंकल्स हैं, जो नीज हैं, उनको स्ट्रेच करता है और आ, आपकी बैक को एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। तो ये थे कुछ बेनिफिट्स कि इस आसन को करने के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। आइए अब जानते हैं प्रिकॉशंस क्या-क्या हैं। Do not perform on uneven place. अगर आपका उबड़ खाबड़ प्लेस है, बिल्कुल आपको अनइवन प्लेस पर ये आसन परफॉर्म नहीं करना है।
सिर्फ ये आसन मैट पर परफॉर्म करना है या किसी प्लेन गद्दे पर या किसी भी प्लेन ज़मीन पर परफॉर्म करना है। कमर गर्दन सीधी आपको इस आसन को परफॉर्म करते टाइम कमर गर्दन सीधी आपको बिल्कुल स्ट्रेट रखनी है। अब बात करते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन की इस आसन को के लिए। कॉन्ट्रा इंडिकेशन एज सच इस आसन के लिए कुछ नहीं है, बस अगर आपको नी में कोई प्रॉब्लम है या नी का कोई ऑपरेशन हुआ हुआ है तो आपको ये आसन ज़्यादा टाइम तक नहीं करना चाहिए। बस यही था इसका कॉन्ट्रा इंडिकेशन। आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट आसन के बारे में। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट आसन की। इस आसन का नाम है शवासन। मेरा भी फेवरेट, आपका भी फेवरेट ही होगा शवासन। तो शवा का मीन संस्कृत में होता है डेड बॉडी, मतलब जिंदा लाश। हम तो जिंदा लाश हुए, तो जिंदा लाश शवासन मतलब, ठीक है। अब क्या प्रोसीजर रहता है आइए समझते हैं।
शवासन के लिए आरामदायक स्थिति में पीठ के बल लेट जाएं। दोनों पैरों में नॉर्मल डिस्टेंस रहेगा, दोनों हाथ आपके हिप्स के साइड में रहेंगे। आरामदायक स्थिति में शोल्डर को रिलैक्स करें, पूरी बॉडी को रिलैक्स करें और आईज को क्लोज कर लें।
तो आइए जानते हैं इस आसन को करने के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। It helps in reducing anxiety, fatigue and stress, ठीक। It relaxes the body muscles, it induces feeling of freshness. आप बिल्कुल जब आप ये आसन करोगे तो आपको माइंड बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा, आपकी जो मेंटल टेंशन है वो रिलीव हो जाएगी, एनर्जी लेवल इंक्रीज हो जाएगी और आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज हो जाएगा, ठीक। ये थे कुछ बेनिफिट्स। प्रिकॉशन क्या क्या है? Take a comfortable position which offers offers least resistance to the gravity. Gravity का जहाँ पर लीस्ट रेजिस्टेंस हो, जहाँ पर आपको गिरने का खतरा ना हो, वहाँ पर आपको ये आसन परफॉर्म करना चाहिए। Keep focus on natural breathing, आपको नेचुरल ब्रीदिंग पर फोकस करना है, कंसंट्रेट करना है आपको नेचुरल ब्रीदिंग पर। Keep your eyes close throughout the practice. इस आसन को करते समय आपको अपनी आंखें बंद रखनी है और आपके जो पाम्स हैं उनको अपवर्ड फेस करना है, ठीक है। ये कुछ प्रिकॉशंस हैं। अब कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है इसके? लो blood pressure अगर आपका है, लो blood pressure, तो आपको ये आसन परफॉर्म नहीं करना है। तो ये थे कुछ आसन Hypertension को क्योर करने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको सभी आसन समझ में आ गए होंगे, क्या-क्या इनके बेनिफिट्स हैं, क्या-क्या कॉन्ट्राइंडिकेशन है, क्या-क्या प्रिकॉशन है और प्रोसीजर्स स्पेशली, ये आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इन सभी आसन के ये बेनिफिट्स, प्रिकॉशन और कॉन्ट्राइंडिकेशन के नोट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन है। और जो Obesity है और जो Diabetes है वो हमने लास्ट वीडियो में कवर करा था, उसका दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहाँ पर जाके चेक कर लीजिए। आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा सब। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं। मिलते हैं हम अपनी ऐसी एक नई वीडियो में, ऐसी कोई नई वीडियो में। तब तक के लिए take care, have a good day, bye.